हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर ताज़ा मौसम समाचार में। चलिए जानते हैं देश भर के मौसम का हाल। वीडियो को शुरू करने से पहले कमेंट बॉक्स में बताएं अपने जिले का नाम। देश में आज कहां कहां होगी बारिश, कब तक होगी मानसून की विदाई, जाने मौसम का हाल। 14 अक्टूबर 2022 मौसम विभाग की माने तो अभी 3-4 दिन और बारिश का मौसम बना रहेगा। अब तक देश के कई हिस्सों से मानसून की विदाई नहीं हुई है। मौसम विभाग की माने तो बिहार, यूपी, झारखंड सहित कई राज्यों में बारिश होगी। उत्तर भारत और उत्तर पश्चिम भारत के कई हिस्सों में बीते कुछ समय से बिन मौसम बरसात का दौर जारी है। मौसम विभाग की माने तो अभी 3-4 दिन और बारिश का मौसम बना रहेगा, क्योंकि अब तक देश के कई हिस्सों से मानसून की विदाई नहीं हुई है। आपको बताते चले, मौसम विभाग ने अगले 5 दिनों के दौरान तमिलनाडु में और अगले 2 दिनों के दौरान कर्नाटक के कुछ हिस्सों और रॉयल सीमा में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है। दिल्ली एनसीआर में बीते कुछ दिनों से हुई भारी बारिश की वजह से तापमान में गिरावट दर्ज की गई है, जिसकी वजह से सुबह सुबह लोगों ने सर्दी का एहसास हो रहा है। दिल्ली एनसीआर और यूपी के कई इलाकों में सुबह कोहरा देखा गया। हालांकि बिहार में आज भी मौसम बारिश वाला ही बना रहेगा। आपको बता दें, skymet के मुताबिक आज यानी 14 अक्टूबर को बिहार, पश्चिम बंगाल, कर्नाटक, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ के कुछ हिस्सों में हल्के से मध्यम बारिश के साथ कुछ स्थानों पर भारी बारिश हो सकती है। इतना ही नहीं, उत्तर प्रदेश, झारखंड, ओडिशा, तेलंगाना, तमिलनाडु, मध्य प्रदेश, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह, तमिलनाडु, हिमाचल प्रदेश, केरल, लक्षद्वीप, सिक्किम और पूर्वोत्तर भारत में हल्के से मध्यम बारिश के साथ एक या दो स्थानों पर भारी बारिश हो सकती है। वहीं मौसम विभाग ने देश के 24 राज्यों में येलो अलर्ट जारी किया है। जान लेते हैं मौसम की जानकारी। अक्टूबर में क्यों हो रही है इतनी बारिश? मौसम विभाग के मुताबिक बंगाल की खाड़ी के ऊपर बने कम दबाव के क्षेत्र व पश्चिमी विक्षोभ के कारण देश के कई हिस्सों में अक्टूबर में बारिश हो रही है। देश के कई हिस्सों में अब भी मानसून की विदाई नहीं हुई है और आज की तारीख में दक्षिणी पश्चिमी मानसून की उत्तर पश्चिम और मध्य भारत के कुछ और हिस्सों से अगले 3 से 4 दिन में विदाई के अनुकूल स्थितियां बनेंगी। आपको बताते चलें कब तक होगी मानसून की विदाई। मौसम में आए बदलाव और अक्टूबर में अब तक हुई बारिश के बारे में मौसम विभाग का कहना है कि अभी भी देश के कई हिस्सों में मानसून की विदाई नहीं हुई है। मध्य भारत से मानसून की विदाई का पूर्वानुमान 15 से 16 अक्टूबर के करीब का है। ऐसा ही नहीं, यह पहली बार हो रहा है, यह पिछले कई सालों से हो रहा है। अभी जो बरसात हुई है या कुछ जगहों पर हो रही है, यह पश्चिमी विक्षोभ के कारण हो रही है। देश के कुछ हिस्सों में पश्चिमी विक्षोभ की स्थिति अभी बनी हुई है, लेकिन साथ ही उत्तर भारत में बादल कम होने लगे हैं।
आपको बता दें, मौसम विभाग के ताज़ा अपडेट के मुताबिक एक चक्रवाती परिसंचरण कोमोरिन क्षेत्र और आस पड़ोस के निचले क्षोभमंडल स्तरों पर बना हुआ है। एक चक्रवाती परिसंचरण उत्तरी अंडमान सागर के ऊपर निचले क्षोभमंडल स्तरों में बना हुआ है। इसके अगले 2 से 3 दिनों के दौरान पश्चिम की ओर बढ़ने की संभावना है। इन मौसम प्रणालियों के कारण 14 से 17 अक्टूबर के बीच तमिलनाडु, पुडुचेरी और कराईकल में भारी बारिश और गरज के साथ बिजली गिरने की संभावना है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।